यम्लनगर के बिलासपुर में बिजली विभाग में दोख़गडी काम मामला सामने आया है हर्याना बिजली वित्रन निगम के कई करमचारी विभाग को लाखो रुपई की राशी को फरजी वाउचर त्यार करके हड़क रहे थे जिसे लेकर बिलासपुर के एक्सियन ने मामला दर्ज करवाया लेकिन एक्सियन को भी गिरफ़गार कर लिया गया है क्या है पूरा मामला देखिए इस रिपोर्ट में हर्याना बिजली वित्रण निगम के कई करमचारी विभाग की लाखो रुपई की राशी को फरजी वाउचर तयार करके हड़प रहे थे जिसे लेकर बिलासपूर के एक्सियन ने बिलासपूर और इजयमुना नगर थाने में 80 लाक से जादा की धोखाधड़ी का मामला दर्ज करवाया लेकिन ये एक साजिश के तहट किया गया इसका खुलासा तब हुआ जब एक शिकार के आधार पर बिलासपुर के XCN से समालखा पुलिस ने पूछताच की और इस पूछताच के दुरान ही XCN नीरच कुमार अपनी ही बुने जाल में फस गए जिसके बाद उन्हीं गिरफतार कर लिया गया दरसल समालखा में एक व्यक्ति की शिकार पर आट फरवरी को धोखा धरी का मामला दर्च हुआ था मामला दर्च होनी के बाद जाच की गई तो पता चला कि ये ट्रांसेक्शन बिजली निकम यमुना नगर के बिलासपूर और जगादरी कारियालियों सी की गई थी जिसके बाद समालखा पुलिस की जाच के तुरान सारे मामली का खुलासा हुआ मीजी तोर पर हमना स्पेशल ओडिट टीम को बुलवाया है है हैड ओफिस है यहाँ जगादरी बीजन के अंदर भी हमने स्पेशल ओडिट के लिए डिप्यूट करने के लिए कहा है जो कि एक दो दिन में आ जाएगी और सारा इसका 2013 से लेके 2021 तक का सारा डाटा जो है ओडिट होगा है दो लोगों के खिलाफ FIR दर्ज हुई है जो CIA ने की थी वहां पर जो गरिफ तार की गए है वहां तो एक जर्नल FIR दर्ज है जिसके भी हाँ पर अभी इंवेरी चल रही है वहीं पुलिस दोख अधड़ी का मामला दर्ज कर जांच में चुट कई है पुलिस दोख अधड़ी का मामले में जहां पुलिस दोख कर रही है वहीं बिजली निगम की ओडिट टीम भी इस मामले में जहां पुलिस दोख कर रही है मामले में गैनता से जांच कर रही है अब देखना ही होगा कि इस मामले में आगे और क्या कुछ निकल कर सामने आता है